क्या आप भी jollywood जाने का प्लान बना रहे हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। Hello everyone, welcome back to my channel. Last weekend हम लोग गए थे Jollywood studio and adventure park और इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी jollywood से रिलेटेड कंप्लीट डिटेल्स। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी jollywood का टिकट प्राइस, यहाँ की टाइमिंग, यहाँ के अट्रैक्शंस और यहाँ कौन कौन सी एक्टिविटीज़ आपको करने को मिलेंगी और यहाँ जाना आपके लिए वर्थ it रहेगा या नहीं। तो जैसे ही आप यहाँ पहुँचते हैं, एक welcome dance यहाँ पर होता है। यहाँ का Opening time है वो है ग्यारह ए एम, लेकिन आप टेन थर्टी तक पहुँच जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जैसे वीकेंड को हम लोग गए थे तो यहाँ थोड़ी भीड़ हो जाती है, उसके लिए आप थोड़ा पहले ही पहुँच जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर जैसे ही jollywood के अंदर आप एंट्री करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं the movie wall यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली बड़े बड़े मूवीज़ की यहाँ पे पोस्टर का पेंटिंग यहाँ पे बनाया गया है। यहाँ पे आप बहुत सारे अच्छे अच्छे फ़ोटोज़ क्लिक करा सकते हैं। यहाँ से थोड़ा आगे आप बढ़ेंगे तो आपको ये गेम जोन मिलेगा, that is Playtopia. यहाँ पे बच्चे बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे। अब बात कर लेते हैं jollywood है कहाँ पे। तो jollywood जो है बेंगलोर बिदादी में है और माराथल्ली से देखा जाए तो इसका जो डिस्टेंस है वो सैंतालीस किलोमीटर का है। तो यहाँ पहुँचने के लिए आपको करीब लग जाएंगे डेढ़ से दो घंटे का समय। jollywood को पूरा एक दिन में अगर आप इसे कवर करना है तो आप किसी भी जगह पे बहुत ज़्यादा देर रुकना नहीं, वरना आपका कोई ना कोई चीज़ यहाँ पे मिस हो सकता है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा फ़ोटो वोटो क्लिक करा सकते हैं, बच्चों को थोड़ा सा खेलने का टाइम दे सकते हैं एंड चाहें तो बड़े भी यहाँ पे खेल सकते हैं। ऐसा नहीं था कि बड़े यहाँ पे नहीं खेल रहे थे और बच्चों को खेलता देख मैंने भी सोचा कि चलो थोड़ा सा मैं भी यहाँ पे इंजॉय कर ही लेती हूँ। jollywood अगर आप घूमने आते हैं तो प्लीज़ कंफर्टेबल कपड़े पहन कर आएँ, शूज़ या कंफर्टेबल चप्पल पहन के आएँ। एक्स्ट्रा कपड़े भी आप पकड़ सकते हैं क्योंकि यहाँ पे Water Park भी है और आप चाहें तो Water Park के लिए यहीं से भी कपड़े ले सकते हैं। jollywood में हर जगह पे आप फ़ोटो क्लिक करा सकते हैं। हर जो फ़ोटो के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं उनका तो अच्छा खासा फ़ोटो का कलेक्शन यहाँ पे मिल जाएगा। ये ट्राइबल म्यूज़ियम है और इसके अंदर फ़ोटो और वीडियो लेना अलाउ नहीं था। और ये सर्कस है, बेसिकली एक शॉपिंग एरिया है जहाँ पे सॉफ्ट टॉयज़ मिलते हैं। उसके अंदर का वीडियो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। फिर ये जो जगह है इसका नाम यहाँ पे लिखा था द रोमांसिया और बेसिकली ये एक स्ट्रीट टाउन व्यू यहाँ पे दिखाया गया है। यहाँ पे का आर्किटेक्चर काफ़ी सुंदर था और शाम को जब डांस परफॉर्मेंस जो होती है ना वो भी इसी जगह पे ही होती है।
तो चलिए अब बात कर लेते हैं टिकट प्राइस के बारे में। तो टिकट प्राइस कुछ इस हिसाब से है, यहाँ पे बच्चों का, एडल्ट का एंड सीनियर सिटीज़न का अलग अलग प्राइस है। प्लस वीकेंड और वीकडेज़ के प्राइस में भी थोड़ा सा डिफरेंस है यहाँ पे। प्लस इसमें टैक्स और ऐड हो जाता है। तो जैसे हमको एडल्ट का, एक एडल्ट का फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ पड़ गया था और हम लोग यहाँ वीकेंड में गए थे। फिर ये कुछ गेम जोन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे बहुत सारे इस टाइप के गेम आपको मिलेंगे जहाँ पे कुछ गेम खेल के आप टेडी बियर यहाँ पे जीत सकते हैं। टॉयलेट फैसिलिटीज़ भी आपको थोड़े थोड़े दूर में मिल जाएंगी यहाँ पे। ये एक वर्टेक्स टनल है, इसके अंदर का वीडियो बहुत ही ज़्यादा काला आया था तो मैंने वो वीडियो यहाँ पे अपलोड नहीं किया है। तो यहाँ से आगे आप बढ़ेंगे तो आपको मिक्की बाउंस, बुल राइड जैसे गेम फिर से बच्चों के लिए यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे बच्चे बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं, बहुत ही ज़्यादा, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी जगह है। फिर और आगे आप बढ़ेंगे तो यहाँ पे भी वॉल में बहुत सारी पेंटिंग्स वगैरह हुई है मूवीज़ की। ये भी बहुत अच्छी जगह है फ़ोटो क्लिक कराने के लिए। बहुत सारे अट्रैक्शन तो यहाँ पे अभी भी कमिंग सून ही हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ का मैप। तो यहाँ पे इसे आपको डिसाइड करना होगा कि आपको कहाँ पहले जाना है। तो अगर आप सुबह से ब्रेकफास्ट करके आए हैं तो दो से तीन घंटे हो चुके रहेंगे तब तक, तो आप वाटर एक्टिविटी या तो फिर झूले यहाँ पे एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो water park है उसका नाम है jolly island. Jolly island के लिए आपको चेंजिंग रूम यहाँ पे मिल जाएगा, आपको जैसे कपड़े चेंज करने होंगे तो। और Locker फैसिलिटी भी यहाँ पे अवेलेबल है, हंड्रेड रुपीज़ में आपको Locker मिल जाएगा, जो कि Locker जो है वो the lost world और titanic के जगह पे वहीं पे आपको मिल जाएगा। तो वाटर स्पोर्ट्स के नाम पे यहाँ पे ये कुछ स्लाइड्स आपको मिल जाएंगे, वेव पूल, रेन डांस और डीजे यहाँ पे बजता रहता है, तो यहाँ पे आप इंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ पे आप एक से डेढ़ घंटे का टाइम इंजॉय कर सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा यहाँ पे आप इंजॉय करेंगे तो दूसरे जगह के साथ आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, टाइम मैनेजमेंट थोड़ा आपका बिगड़ सकता है। Water park कंप्लीट कर लेने के बाद आपके में अगर एनर्जी बची है तो आप झूला झूल सकते हैं और नहीं तो आप लंच के लिए आगे बढ़ सकते हैं। अगर आप झूला झूलते हैं तो यहाँ पे हर झूले का नाम तो मुझे पता नहीं, पर मैंने वीडियो में आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश की है कि कौन कौन से झूले आप यहाँ पे झूल सकते हैं। झूलों के लिए आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे लाइन में लगना पड़ सकता है, बट एकदम ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगेगा, थोड़ा थोड़ा ही वेट करना पड़ेगा आपको यहाँ पे। झूला झूल लेने के बाद आपको यहाँ पे लंच अप करना ही होगा क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा थकान यहाँ पे हो जाती है घूमते घूमते। तो खाने के लिए यहाँ पे ना दो जगह के ऑप्शन मुझको यहाँ दिखे थे, तो नाम तो मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, बट एक जगह पे बुफे सिस्टम था और दूसरे जगह पे बुफे सिस्टम नहीं था। तो उसके लिए पहले ना आपको टोकन कटाना पड़ेगा। तो टोकन वाली जगह पे थोड़ी सी भीड़ थी क्योंकि सब कोई को लंच उसी टाइम पे ही करना होता है, तो वहाँ पर थोड़ी भीड़ दिखाई दे रही थी। पर टोकन कलेक्ट कर लेने के बाद खाना लेने में इतना कोई टाइम नहीं लग रहा था।
यहाँ पे South Indian, Punjabi, continental, Chinese के ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। बैठने के लिए जगह दो तीन मिनट वेट करेंगे तो आपको आसानी से बैठने की भी जगह यहाँ पे मिल जाएगी। और वीकडेज़ में आएंगे तो बहुत मेरे ख्याल से आपको खाली ही मिलेगा। हम लोग वीकेंड में गए थे, इसकी वजह से थोड़ा सा भीड़ उस टाइम ज़्यादा था। हम लोगों ने यहाँ पे ये पंजाबी थाली खाया। दूसरा जो रेस्टोरेंट है वो ये मैसूर पैलेस के स्टाइल में बना था। यहाँ पे बुफे सिस्टम चलता है। अब आप खाना खा लेंगे उसके बाद आप थोड़ा रिलैक्स करके पैदल चल के घूमने वाली जगह पे घूम सकते हैं। ये जो जगह मैं आपको दिखा रही हूँ इसका नाम था मिनिएचर सिटी। तो यहाँ पे Eiffel Tower, the Great Wall of China, ऐसे जो वर्ल्ड में फेमस फेमस जगह हैं उनका जो है मिनिएचर फॉर्म में ऐसा बनाने की कोशिश की गई है। यहाँ पे ऐसा कुछ स्पेशल हम लोग को नहीं नज़र आया, तो आप यहाँ पे जल्दी से कवर करके यहाँ से निकल सकते हैं। यहाँ पे ज़्यादा भीड़ भी नहीं होती है। खाना खा लेने के बाद ऐसे ही पैदल वॉक करके जो जो चीज़ें कवर करनी है ना आप वो कवर कर सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि टाइटैनिक जोन को कवर कर सकते हैं और the lost world, mirror maze यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो हम लोगों ने ये चीज़ नोटिस किया कि लंच के पहले ना the lost world Titanic की जो मैं के लिए जो लाइन लगी हुई थी वो काफ़ी लंबी थी, पर लंच के बाद वो कंपेरेटिवली थोड़ी छोटी लाइन हो गई थी, भीड़ थोड़ी कम हो गई थी। टाइटैनिक में एंटर करने के बाद आपको टाइटैनिक के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा और यहाँ पे उससे रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की गई है। तो यहाँ पे ये भी दिखाने की कोशिश की गई है कि शिप जो है अभी अंदर टाइटैनिक पानी में डूबा होगा तो उसका कंडीशन कैसा होगा अभी के टाइम पे। इसके अलावा ये भी दिखाने की कोशिश की गई है कि आ, आ, कितने लोगों को कितने लोग वहाँ पे चढ़े थे और कितने लोगों की लाइफ वहाँ पे बच पाई थी, ये सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। फिर यहाँ पे टाइटैनिक शिप का जो हॉल था उसका यहाँ पे बेसिकली ये एक फ़ोटो एरिया था, यहाँ पे सब फ़ोटो क्लिक करा रहे थे। इसके अलावा पीछे में ग्रीन स्क्रीन लगा के यहाँ पे टाइटैनिक शिप में यहाँ पे भी आप फ़ोटो क्लिक करा सकते हैं। इसके बाद हम लोग गए थे the lost world में। तो यहाँ पे जाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हम लोग थे। यहाँ पे के लिए लाइन भी हम लोगों ने नोटिस किया कि सबसे ज़्यादा भीड़ इसी के लिए ही लगी हुई थी। भीड़ देख के लेकिन इतना ज़्यादा डरना नहीं है कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। लाइन जो है जल्दी जल्दी आगे बढ़ जाती है, तो आपको एकदम ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसी में बैठा के आपको dinosour को देखने का एक राइड कराया जाता है। तो यहाँ पे आप देखिए कि dinosour को हम लोगों ने जैसे रियल में कभी देखा नहीं, हम इमेजिन भी बस कर सकते हैं। तो उसको एक तरीके से आपको दिखाने की कोशिश की गई है कि अगर वो होते तो वो कैसा लगता। तो ये जगह मुझे काफ़ी अच्छी लगी यहाँ की।
तो ये चीज़ हमारे लिए नई भी है क्योंकि हम लोगों ने कभी dinosour को ऐसा सामने से देखने का एक्सपीरियंस कभी नहीं लिया है। तो वो आर्टिफिशियली सही पर एक फ़ील तो आता ही है कि वो कैसे रहे होंगे। तो अब बात कर लेते हैं कि jollywood वर्थ it है या नहीं। फोर्टीन हंड्रेड का टिकट प्राइस कटा के यहाँ आके घूमना आपके लिए सही रहेगा या नहीं। तो मेरे हिसाब से ये वर्थ it है क्योंकि एक ही जगह पे आपको वाटर एक्टिविटी, झूला और बहुत सारी एडवेंचर एक्टिविटीज़ यहाँ पे करने को मिल जाएंगी। बट हाँ, आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लेके मत आना कि जैसे वाटर एक्टिविटी यहाँ पे है, Water Park है, मतलब बहुत बड़ा Water Park यहाँ पे आपको नहीं मिलने वाला है और ना ही बहुत ज़्यादा झूलों के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। ये ऐसी जगह है जहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हर चीज़ ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा अच्छे से उस जगह को बनाया गया है। इसके आगे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एक म्यूज़ियम जैसा बनाया गया था, dinosour म्यूज़ियम। dinosour के बारे में यहाँ पे बहुत कुछ जानने को आपको मिल जाएगा। यहाँ पे जितने भी टाइम आप घूमेंगे ना, ऐसा पाँच मिनट का टाइम भी आपको ऐसा नहीं मिलेगा जहाँ पे आपको लगेगा कि नहीं अब और कुछ नहीं बचा है। जो सुबह ग्यारह बजे से रात के आठ बजे का यहाँ का टाइमिंग है, ये पूरा का पूरा आपका यहाँ यूटिलाइज़ हो जाएगा। आप बिल्कुल भी बोर यहाँ पे कहीं से भी नहीं होंगे। आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है मेज़ रनर। तो ये एक mirror maze था। तो यहाँ पे हम लोगों को बहुत ज़्यादा मज़ा आया क्योंकि लिटरली हम यहाँ का एग्जिट नहीं ढूंढ पा रहे थे, बार बार हम एंट्री के पास ही पहुँच जा रहे थे। तो बच्चे यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे, वो भी ढूंढने की बहुत कोशिश कर रहे थे। तो ये जगह भी काफ़ी अच्छे तरीके से बनाई गई है। mirror maze कंप्लीट कर लेने के बाद लास्ट यहाँ पे बचता है आ, कुछ एक्टिविटीज़, एडवेंचर एक्टिविटीज़, जैसे कि zip line, sky cycle. I don't know exactly सबके नाम मुझे पता नहीं है, पर वीडियो में देख के आपको आइडिया लग जाएगा कि किस किस टाइप की एक्टिविटीज़ का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और ये वाली जो एक्टिविटीज़ जिसमें ऊपर पे लोग चलते हैं, इसके लिए बच्चों के लिए भी ऑप्शन रखा गया है जो कि बहुत कम हाइट पे नीचे में ही बनाया गया है। तो यहाँ पे तो मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी थी तो मैंने ये वाला ट्राई नहीं किया, पर मेरे हस्बैंड ने ये ये सारी एक्टिविटीज़ ट्राई की हैं। और मैं आपको ये भी बता देना चाहती चाहूँगी कि अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं हैं तो ये ट्राई ना करें, क्योंकि एक बार आप अगर एंट्री कर गए तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बार इसमें आप चलना स्टार्ट कर देंगे ना, तो ऐसा नहीं है कि एक कंप्लीट करके आप वहाँ से नीचे आ सकते हैं, आपको पूरा कवर करके ही नीचे उतरने का ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा। तो आप कॉन्फिडेंट हैं तो बिल्कुल ट्राई कीजिए, लेकिन ये चीज़ मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि मैंने ऐसा किसी को देखा जो आधे बीच में फंस गए थे और वो नीचे उतरने का उनको रास्ता नहीं मिल रहा था, तो उन्हें उसी साइड से वापस वो वापस आई, इसी तरीके से वो नीचे उतर पाई हैं।
इसके बाद रात हो जाने के बाद जब यहाँ की लाइटिंग ऑन होती है तो यहाँ इसका व्यू थोड़ा सा डिफरेंट नज़र आता है, वो भी काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पे। तो ये जगह को अच्छे तरीके से एंजॉय कर लेने के बाद आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो ये जो जगह थी द रोमांसिया करके इसका नाम था, यहाँ पे डांस परफॉर्मेंस स्टार्ट हो जाती है। तो हम लोग जब पहुँचे तो आधा निकल गया था, पर ये दोबारा से फिर से हुआ। तो इसका दो राउंड होता है, हाफ एन आवर के बाद ये सेम डांस परफॉर्मेंस फिर से होती है। इसके बाद ये पीछे में शॉप है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, जिसका नाम था सर्कस। यहाँ पे आप कुछ सॉफ्ट टॉयज़ परचेज़ कर सकते हैं। प्राइस की बात करें तो लोकल मार्केट से तो थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपेंसिव मुझे लग रहा था, पर इनके यहाँ की जो सॉफ्ट टॉयज़ की जो क्वालिटी थी ना वो काफ़ी अच्छी थी, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट थे वो, एक्चुअल में एकदम सॉफ्ट टॉयज़ ही थे। यहाँ पे कुछ स्टॉल लगे हुए थे जहाँ पे आपको पानी पूरी, सैंडविच, चाय, कॉफ़ी के ऑप्शन मिल जाएंगे, लेकिन हमारे पहुँचने तक सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी। हमें सिर्फ यहाँ पे चाय ही मिल पाया। ये सेकंड राउंड है डांस का जो फिर से स्टार्ट हो यहाँ पे हुआ था। तो यहाँ पे इतना आपको समझ नहीं आ रहा होगा, पर गाने के साथ यहाँ जब ये परफॉर्मेंस होती है तो काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी मज़ा आता है। एंड लास्ट ये सब कुछ कंप्लीट हो जाने के बाद बाहर निकलने के बाद आप जगह ऑक्यूपाई कर लेना, क्योंकि ये म्यूज़िकल फाउंटेन यहाँ पे बचा रहता है। तो ये भी म्यूज़िक के साथ ही इसका असली मज़ा आता है। तो मैंने बिना म्यूज़िक के यहाँ पे अपलोड किया है। ये लास्ट यहाँ पे का शो है, then इसके बाद jollywood यहाँ पे क्लोज़ हो जाता है। तो I hope कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर से एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को शेयर करना। तब तक के लिए बाय बाय।